Hello dear friends, so once again welcome back to my YouTube channel. प्यारे बच्चों, एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी फाइनली, जैसा कि आप सभी को मैंने बोला था, एयरफोर्स ने ओपन रैली, परमानेंट रैली भर्ती का नोटिफिकेशन आपको पता है जारी कर दिया है। कुछ बच्चे अभी भी सीरियस नहीं है भाई, ये मौका बार बार नहीं मिलेगा। और ये परमानेंट भर्ती आप समझने की कोशिश करिए, ये परमानेंट भर्ती है, नॉर्मल भर्ती नहीं है। मेडिकल असिस्टेंट्स के लिए परमानेंट रैली भर्ती निकली हुई, नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। जिन जिन समझ लेना, जिन जिन बच्चों को मौका मिल रहा है वो इतनी गोल्डन अपॉर्चुनिटी, आप भाग्यशाली हैं। ये परमानेंट भर्ती है और ये मेडिकल असिस्टेंट के लिए आपको ये चार साल के लिए नहीं, पूरा आपको बीस साल के लिए पहले की तरह पूरा परमानेंट भर्ती होगी। और जिनको भी मौका मिले भाई जी जान लगा दो, ये बहुत बड़ी बेवकूफी होगी कि इसमें भी तुम सिलेक्शन ना ले पाओ। कौन कौन से स्टेट को मौका मिला है वो भी मैं बात करूंगा, क्या पूरा प्रोसीजर है उसके बारे में भी बात करूंगा। सच बता रहा हूं, इससे अच्छा मौका नहीं होगा। कब होगी, कहां भर्ती होगी, कौन कौन एलिजिबल है, सारे डाउट्स आपके 10 मिनट के वीडियो में बिल्कुल क्लियर करने वाला हूं, बिना किसी फालतू बातें किए हुए, बिल्कुल एक्यूरेटली। और ये सच बताऊं, ये बहुत भाग्य की बात है जिनको ये मौका मिल रहा है, हर एक को मौका नहीं मिलता। परमानेंट शब्द सुनने के लिए हम लोग सब तरस गए हैं, क्योंकि चार साल से परेशान बच्चे जैसे अग्निवीर अग्निवीर, ये परमानेंट सच में बहुत एक्चुअली अच्छी जॉब है और ये ऑफलाइन है, इसलिए बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा लफड़े टाइप के नहीं है, एक दिन में सब कुछ आपको हो रहा है। सबसे पहले तो बारहवीं पास होना चाहिए, लेकिन बायोलॉजी जरूरी है। पीसीएम वाले यहीं क्लियर कर देता हूं, अलाउड नहीं है। फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है जिसका, वो अलाउड नहीं है। बायोलॉजी फिजिक्स चाहे वो आपका एडिशनल सब्जेक्ट हो, चाहे वो आपका मेन सब्जेक्ट हो, ट्वेल्थ में आपकी बायोलॉजी है, आप हंड्रेड परसेंट एलिजिबल हैं। पहली बात तो ये क्लियर हो गई। आप ट्वेल्थ में पीसीबी है, बायोलॉजी चाहे आपका एडिशनल सब्जेक्ट हो, चाहे फिर आपका हो क्या, आपका हो भैया मेन सब्जेक्ट, आप एलिजिबल हो। याद रखना ग्रुप बाई बोला जाता है और इसमें पोस्ट का नाम होता है मेडिकल असिस्टेंट। मेडिकल असिस्टेंट के लिए इसलिए बायोलॉजी मांगा जाता है। पीसीएम वाले अलाउड नहीं है, मैथ वाले इसमें अलाउड नहीं है, जिनके पास ट्वेल्थ में मैथ था लेकिन बायोलॉजी नहीं थी वो फॉर्म नहीं भर सकते। ओपन रैली भर्ती है, मतलब कोई फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है, ये समझ लेना। ओपन का मतलब ही होता है आर्मी की तरह, जैसे आपको पहले फॉर्म नहीं भरना है, आपको पहले एक फिक्स डेट पर एक जगह पर जाना है, उस जगह का नाम है लाल परेड ग्राउंड भोपाल में जाना है। लाल परेड ग्राउंड भोपाल अट्ठाईस मार्च, अट्ठाईस मार्च से शुरुआत होगी और चार मार्च तक ये चलेगी। अट्ठाईस मार्च से, एक बार वॉइस चेक कर लीजिए, अट्ठाईस मार्च से और चार अप्रैल तक ये कंफर्म चलेगी। आपको लाल परेड ग्राउंड पर भोपाल पहुंचना होगा अट्ठाईस मार्च को, और एक ही दिन में प्यारे बच्चे आपका रिटर्न हो जाएगा, एक ही दिन में उसी दिन फिजिकल हो जाएगा, उसी दिन जीडी हो जाएगा। Group discussion भी है, ये बहुत बड़ा डाउट है बच्चों को कि इसमें जीडी नहीं है।
इंटरव्यू है दस दिन के लिए, आप Sudhir Defence Academy आ जाना। फेज सेकंड की गारंटी मेरी होगी, कोई निकाल नहीं सकता। Group discussion भी होगा और मेडिकल उस दिन आपको डेट मिल चुकी होगी, उसके लगभग तीन से चार दिन बाद ही आपका मेडिकल डेट मिल जाएगी। तीन से चार दिन बाद मेडिकल हो जाएगा, उसी दिन से याद रखिएगा। सभी को कौन कौन एलिजिबल है, कौन कौन से स्टेट, एमपी सबसे पहले मध्य प्रदेश, गुजरात हो गया, ठीक है, महाराष्ट्र हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, गोवा हो गया, दमन दीव हो गया, लक्षद्वीप हो गया, दमन एंड दादर एंड नागर हवेली हो गया। पहले कमेंट बॉक्स में फटाफट बताओ आप कहां कहां से बिलोंग कर रहे हैं। एमपी वालों के लिए इससे बेस्ट मौका नहीं है भाई, एमपी और छत्तीसगढ़ वालों के लिए बहुत ही बेस्ट मौका। कौन कौन एमपी से और छत्तीसगढ़ से एक बार हाजिरी लगा दीजिए। कौन कौन महाराष्ट्र से हैं, कौन कौन छत्तीसगढ़ से हैं, कौन कौन एमपी से हैं, गुजरात से कौन है, एक बार हाजिरी लगा दीजिए फटाफट से। मेडिकल डेट्स उसी दिन कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लो, डॉक्यूमेंट गड़बड़ मत कर देना। आप किस राज्य से हो वो डोमिसाइल सर्टिफिकेट छह महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। आप किस राज्य से हो, डोमिसाइल मूल निवास प्रमाण पत्र वो छह महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। प्यारे बच्चे 28 मार्च से आपको रिपोर्ट करना है 4 अप्रैल तक। यदि आप याद रखिएगा शेड्यूल क्या है, 28 और 29 मार्च को केवल एमपी वाले और छत्तीसगढ़ वाले बुलाए गए हैं। 28 और 29 मार्च को कौन बुलाए गए? एमपी और छत्तीसगढ़। 28 और 29 को एमपी और छत्तीसगढ़ वालों को रिपोर्ट करना है। 31 से लेके और 1 तक, 31 मार्च और 1 अप्रैल तक बाकी के स्टेट के आप वो बुलाए गए हैं। 31 से लेके एक और 3 और 4 तारीख को केवल वो बच्चे बुलाए गए हैं जिन्होंने या तो डिप्लोमा किया या फार्मेसी किया, बीएससी इन फार्मेसी, वो सारे स्टेट के आ सकते हैं, याद रखना। दो तरह के बच्चे बुलाए गए हैं, एक जो ट्वेल्थ पास हैं जिन्होंने पीसीबी से ट्वेल्थ किया है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से, वो बुलाए गए हैं 28 से लेके और 1 तारीख तक, और 3 और 4 तारीख को, 3 अप्रैल 4 अप्रैल को केवल डिप्लोमा और बीएससी इन फार्मेसी वाले बुलाए गए हैं सारे स्टेट के, केवल मेल कैंडिडेट अलाउड हैं, याद रखिएगा। डीओबी क्या मांगी गई है, एज लिमिट 24 जून 2003 से 24 जून 2007, बहुत रिलैक्स दे दिया उन्होंने। 24 जून 2003 से 24 जून 2007 तक ये उनकी एज लिमिट है जो ट्वेल्थ वाले हैं, बायोलॉजी वाले। और वो बच्चे जिन्होंने डिप्लोमा किया है या बीएससी इन फार्मेसी करी है वो 24 जून 2000 से लेके 24 जून 2005 तक की दी गई है। 24 जून 2000 से लेके 24 जून 2005 तक की उनको डीओबी दी गई है। तो घबराने की दिक्कत बिल्कुल भी नहीं है, इस बात को समझ लीजिए। दोबारा से बता देता हूं, जो एमपी और छत्तीसगढ़ से हैं उनको 28 और 29 को बुलाया गया है, बाकी के अदर स्टेट को 31 से लेके 1 तक बुलाया गया है।
डिप्लोमा और फार्मेसी वाले बच्चों को स्पेशली सभी स्टेट के जितने भी स्टेट के हैं टोटल डिप्लोमा और फार्मेसी वाले बीएससी इन फार्मेसी उनको तीन और चार अप्रैल को बुलाया गया है। मेल कैंडिडेट अनमेरिड होने चाहिए, केवल वही अलाउड है और उनकी एज लिमिट होगी ये 24 जून 2003 से 24 जून 2007, ये वो जिन्होंने ट्वेल्थ किया है बायोलॉजी में। और जो फार्मेसी वाले हैं या बीएससी डिप्लोमा फार्मेसी है 24 जून 2000 से 24 जून 2005 तक के बीच में आप एलिजिबल हैं। कोई डाउट यहां तक मुझे बता दीजिए। सच्चाई बताऊं तो इससे बेस्ट फोर्स में जाने का और परमानेंट नौकरी पाने का पहले की तरह इससे बेस्ट मौका मुझे नहीं लगता कोई है, कोई नहीं है। सर सबसे बड़ी बात क्या है, ट्वेल्थ में 50 परसेंट चाहिए और इंग्लिश में 50 मार्क्स चाहिए, चाहे आप डिप्लोमा में हैं, चाहे आप बीएससी फार्मेसी से हैं, चाहे आपने ट्वेल्थ किया बायोलॉजी से, सबके लिए ये क्राइटेरिया है। ट्वेल्थ में 50 परसेंट वही फॉर्म भर पाएगा, नहीं तो आगे आप निकल जाओगे। फॉर्म नहीं भरना, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बात कर रहा हूं मैं, उसमें आपको बाहर कर दिया जाएगा। और इंग्लिश में आपके जो भी आपका सब्जेक्ट है, इंग्लिश जहां भी रहा है, उसमें आपके क्या होने चाहिए, पचास मार्क्स चाहिए ट्वेल्थ में, याद रखिए इस बात का। तुरंत उसी दिन सबसे पहले वहां जाकर क्या होगा, सबसे पहले पीएफटी होगा। पीएफटी में क्या होगा, 1600 मीटर की दौड़ है सात मिनट में सभी ट्वेल्थ वालों के लिए, और 1600 मीटर की दौड़ है साढ़े सात मिनट में बी फार्मा और डिप्लोमा वालों के लिए। जो बीएससी बी फार्मा वाले हैं उनके लिए साढ़े सात मिनट में 1600 मीटर और डिप्लोमा वालों के लिए भी साढ़े सात मिनट में 1600 मीटर। और सर बाकी जो पीएफटी वाले हैं ट्वेल्थ वाले हैं उनको सात मिनट में 1600 मीटर। दस पुशअप्स लगानी है, बीस स्क्वाट्स लगानी है, दस पुशअप्स और बीस स्क्वाट्स लगानी है। और पीसीएम बार बार कह रहा हूं मैं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ वाले अलाउड नहीं है। इन्हीं स्टेट के फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ वाले बिल्कुल अलाउड नहीं है। रिटर्न का सिलेबस सब कुछ होगा, रिटर्न से डिपेंड होगा। रिटर्न का सिलेबस सेम वही है जो बाई ग्रुप का सिलेबस होता है। बीस क्वेश्चन इंग्लिश के आएंगे जिसके लिए बीस मिनट का समय दिया जाएगा, और सर तीस क्वेश्चन रागा के आएंगे जिसके लिए आपको पच्चीस मिनट का समय दिया जाएगा, और दोनों को समय मिलाकर के हो जाएगा आपका पैंतालीस मिनट। पैंतालीस मिनट में पचास क्वेश्चन होंगे, पैंतालीस मिनट में पचास क्वेश्चन होंगे। यदि आपको जीडी की तैयारी करनी है, फेज सेकंड भी होगा रिटर्न के बाद में। पहले पीएफटी हो गया, पीएफटी के बाद रिटर्न होगा, और रिटर्न के बाद फिर होगा प्यारे बच्चे फेज सेकंड। फेज सेकंड किसे कहते हैं सर, जो एडेप्टेबिलिटी टेस्ट लिखा हुआ है, इसका दूसरा नाम है एडेप्टेबिलिटी टेस्ट। एडेप्टेबिलिटी टेस्ट होता है जिसे हम नॉर्मल भाषा में इंटरव्यू या Group discussion बोलते हैं। उसी दिन तुरंत Group discussion होगा। जो फिजिकल पास करेंगे उनका रिटर्न होगा, जो रिटर्न पास कर जाएंगे उनका जीडी होगा, याद रखिएगा। और जीडी के लिए आप आना चाहते हैं तो दस दिन के लिए Sudhir Defence Academy आ जाना। मेरी गारंटी है दस दिन में आपको कोई निकाल नहीं सकता जीडी से, Group discussion से। ये अच्छे लेवल का होगा, इसलिए इसको इग्नोर मत कर देना फेज सेकंड को। फेज सेकंड में सर टॉपिक होंगे अलग अलग, मैं आपको चालीस टॉपिक्स पढ़ा दूंगा दस से पंद्रह दिन की क्लास में। आप सीधे आ जाना, बस केवल दस से पंद्रह दिन के लिए, मेरी गारंटी होगी फेज सेकंड की।
क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, उसी दिन आपको मेडिकल अपॉइंटमेंट मिल जाएगा। यदि आपने जीडी क्लियर किया तो आपको मेडिकल डेट्स मिल जाएगी कि आपका मेडिकल कब है, और मुश्किल से तीन से चार दिन बाद आपका मेडिकल हो जाएगा। बाकी का सारा प्रोसीजर सेम है। लेकिन सच बताऊं, ध्यान से सुन लो छत्तीसगढ़ वाले बच्चे, ध्यान से सुन लो एमपी वाले बच्चे, ध्यान से सुन लो गुजरात वाले बच्चे, और ध्यान से सुन लीजिए कौन से बच्चे, गोवा वाले बच्चे, ध्यान से सुन लीजिए दादर और नागर हवेली एंड दमनदीप वाले बच्चे। ये बहुत बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, मैं मजाक नहीं कर रहा। इससे बेस्ट नौकरी, ये आप परमानेंट डिफेंस में चाहते हैं तो मेडिकल असिस्टेंट के थ्रू आप एयरफोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, और बहुत अच्छे लेवल की वही सैलरी जो 40 से पचास हजार शुरुआत में ही सैलरी, और सारा सिनेरियो पहले की तरह होगा। जिनको मौका मिला है समझ लेना ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इसे मत जाने देना जो भी एलिजिबल है इसके लिए। बहुत बहुत आभार आप सभी का, thank you so much. Channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, यदि वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ प्लीज इसे शेयर करिएगा। And love you all.